नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रजत और आज मैं आपके लिए वीडियो लेकर आया हूं गाड़ी के Front Side Judgment की। काफ़ी सारे लोगों का कमेंट था कि खाली Front Side Judgment का बताएं, तो आज मैं आपको वही सिखाने वाला हूं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, मैं आपको वहां पर एक गेट है, आपको दिख रहा होगा, मैं उसके बिल्कुल सामने आपको ले जाकर खड़ी करके दिखाता हूँ गाड़ी और फिर मैं आपको बताता हूँ कि ये मैंने कैसे किया। ये देखिए, मेरे राइट में गेट है, ठीक है, यहाँ पर थोड़ा सा ऊंचा भी है, ठीक है। ठीक है दोस्तों, अभी इसमें काफ़ी ज़्यादा गैप होगा, मतलब छः सात इंच का आराम से गैप होगा। और ये गैप मैं कहूँगा कि ये सेफ डिस्टेंस है, आप इससे ज़्यादा जाम में तो गाड़ी को किसी गाड़ी के पास लेकर ही ना जाएं। अब मैं आपको उतर के दिखाता हूँ कि कितना गैप है। ये देखिए दोस्तों, और इससे ज़्यादा पास तो आपको किसी गाड़ी के जाना ही नहीं चाहिए, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ मैंने ये किया कैसे। अभी मैं चाहूँ तो इसके और पास भी लेके जा सकता हूँ। ये देखिए, अगर थोड़ा सा और पास भी लेकर जा सकता हूँ मैं। ये देखिए, इतनी पास तक हम जा सकते हैं, लेकिन इतना जाना ठीक नहीं है, ठीक है। पर हाँ, आपको अंदाज़ा होना चाहिए कि मैं इतनी पास तक जा सकता हूँ। अब मैं आपको बैक कर लेता हूँ थोड़ा सा। अब दोस्तों ये देखिए, सिंपल सी चीज़ ये है इसमें, मैं मेरे को कुछ मैंने ये अंदाज़ा नहीं लगा रखा कि ये यहाँ से यहाँ तक जाएगा, गेट है कुछ नहीं। अब जैसे आप गाड़ी के बम्पर देख सकते हैं, अगर सामने गाड़ी है वो नहीं दिख रहा आपको नंबर प्लेट तक, तो उस तरीके से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। लेकिन ये गेट है, इसमें मैं क्या अंदाज़ा लगाऊं कि यहाँ तक नहीं दिख रहा तो पास होगी या नहीं है। तो इसमें आप सीधा सा सिंपल सा फॉर्मूला है, आप एक बार उतर के देख सकते हैं कि इतना गैप है, थोड़ा सा आगे कर लें अगर आपको कहीं गाड़ी खड़ी करनी है, जब भी आपको सामने दीवार वगैरह आएगी, ठीक है। तो आप वहाँ से उतर कर देख सकते हैं कि कितना गैप है, मैं अभी थोड़ी और आगे जा सकता हूँ, नहीं जा सकता, आप ये चीज़ देख सकते हैं। तो मैं यही कहूँगा कि आप उतर कर देखें। अभी देखिए, जैसे मैं उतर कर आपको दिखाता हूँ, ये देखिए अभी बहुत सारा गैप है, ठीक है। तो मेरे को पता है कि हाँ अभी इतना गैप है तो मैं इतनी गाड़ी के पास अभी जा सकता हूँ। उसी हिसाब से आप गाड़ी के पास जाइए। अभी थोड़ी सी ऊंचाई पे गाड़ी खड़ी हुई है, ये देखिए, तो आप इतनी पास आराम से जा सकते हैं गाड़ी के। अब मैं आपको दिखाता हूँ कितना कितना गैप बचा हुआ है यहाँ।
ये देखिए वही 10-12 इंच का गैप है और ये सबसे बेस्ट वो है, सेफ डिस्टेंस इसे कह सकते हैं आप। इससे पास अगर आप जाएंगे तो आपकी गाड़ी टच हो जाएगी या कुछ भी, मतलब उस चीज़ से फ़ायदा नहीं है। आप बेमतलब के नुकसान हो या फिर आपको थोड़ी और इमरजेंसी है कि और पास में खड़ी करनी है तो आप उतर के देख लो। तो यही मैं आपको सलाह दूंगा, स्टार्टिंग में आप उतर कर ही देखें, धीरे धीरे आपको अंदाज़ा हो जाएगा तो आप अंदाजे के हिसाब से चल सकते हैं, आपको ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी उतरने की, आप अपना आप ले जाकर खड़ी कर दोगे। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो उतर के देख लो क्या होगा। गाड़ी खड़ी करोगे कहीं तभी तो दीवार वगैरह या कुछ ऐसी चीज़ आएगी सामने, वरना तो अदरवाइज़ रोड पे चलोगे तो गाड़ी आएगी सामने, तो गाड़ी में तो कोई दिक्कत है नहीं। गाड़ी का अपना बम्पर से जितना भी डिस्टेंस ले सकते हो ले लो, सेफ डिस्टेंस है ना। तो इतना पास ज़्यादा जाने की ज़रूरत नहीं है, बस आप अपने अंदाजे से, मैं फिर से मैं पहले भी बोल चुका हूँ अब भी बोल रहा हूँ, गाड़ी सिर्फ अंदाजे से ही चलती है, किसी को नहीं पता होता कि नीचे क्या आ गया या क्या बिल्कुल मतलब बिल्कुल नीचे से मेरी कितनी गाड़ी टच हो रही है, कितनी नहीं हो रही, कितनी जगह बच रही है, सब अंदाज़ा होता है। कोई कैमरा वैमरा ऐसे नहीं होते लगे हुए कि बिल्कुल भी इतना इतना सा बता दें कि भाई गाड़ी ठुकने वाली है या कुछ भी, सब अंदाज़ा होता है। वो धीरे धीरे चलते चलते आराम से ये सब चीज़ें टाइम के साथ ही होगा, तो इस चीज़ को ज़्यादा माइंड ना करें। ये बस अपना टाइम के साथ गाड़ी, हर चीज़ में टाइम लगता है, टाइम के साथ ही आपको धीरे धीरे ये चीज़ अंदाज़ा हो जाएगा, वरना तो आप उतर के देख सकते हैं, कोई बड़ा इशू नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो इस वीडियो को इतना ही रखते हैं, मिलते हैं आपसे किसी नई वीडियो में। Thanks for watching.